N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों आज फिर से आप सभी के लिए एक और धमाकेदार वीडियो लेके आए हैं और ये वीडियो दोस्तों आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप चाहे कंप्यूटर का कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम क्या जानने वाले हैं, देखिए। और सबसे पहले मैं एक दावा करना चाहता हूं दोस्तों आप सभी से, दावा है इतना अच्छे से किसी ने नहीं समझाया होगा। और ये वीडियो दोस्तों टाइप ऑफ कंप्यूटर मेमोरी पे होने वाली है और इसके अंदर दोस्तों हम प्राइमरी मेमोरी, एक्सटर्नल यानी कि सेकेंडरी मेमोरी के बारे में जानेंगे और इसमें cache memory, main memory, volatile memory, RAM, ROM और सभी टाइप की मेमोरी के बारे में आज हम जानेंगे। और एक सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है दोस्तों हमारा, काफ़ी बार हम कंफ्यूज होते हैं। जैसे मान के चलिए ऑप्टिकल डिस्क होगी, फिर फ्लैश मेमोरी होगी और फिर दे देंगे Cache मेमोरी दे देंगे और वो बोलेंगे कि स्पीड के मामले में कौन सी तेज़ है कौन सी धीमी है, ये हमें बताना है। और साथ में वो ये बोलेंगे कि साइज़ के मामले में क्या बड़ी है क्या छोटी है। तो आज ये सारा कंफ्यूजन आपका दूर होने वाला है। और इसके साथ साथ दोस्तों हम रैम और रोम के बारे में भी जानेंगे, इससे रिलेटेड भी हमारे बहुत क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आते हैं। और इसके अलावा दोस्तों मेमोरी जो साइज होते हैं K B, M B, G B, T B, P B, E B, G, Z B, इन सभी से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए हैं हमारे वो सभी क्वेश्चन हम आपको दिखाएंगे। और विद ग्राफ दोस्तों, विद ग्राफ और विद क्वेश्चन आपको पूरा का पूरा ये मैटर समझाने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों एग्जाम में अगर आपको सफल होना ना तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना, क्योंकि मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं विद पिक्चर आपको दिखा रहा हूँ और बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसको समझाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना। दोस्तों आगे क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी जानकारी दे देता हूँ। अभी हमारा U G C NET paper first के लिए कंप्लीट स्टडी कोर्स चल रहा है और आज इकतीस जनवरी को दोस्तों हमारा ऑफर खत्म हो रहा है रिपब्लिक डे। और इसमें दोस्तों साढ़े सात सौ रुपये का कोर्स आपको पाँच सौ रुपये में मिल रहा है आज रात दस बजे तक। दोस्तों अभी आप ज्वाइन कीजिए, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने इसका लिंक दिया हुआ है। इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलेगा, all ten unit study notes मिलेंगे दोस्तों हिंदी इंग्लिश में, all ten unit ad free videos मिलेंगी, दो हज़ार बारह से लेके दो हज़ार इक्कीस तक ऑल शिफ्ट क्वेश्चन पेपर मिलेंगे और अभी हमने इसमें दो हज़ार बाईस के क्वेश्चन पेपर भी डाल दिए हैं। ऑल शिफ्ट के यूनिट वाइज क्वेश्चन पेपर आपको मिलेंगे, जैसे आज तक जो भी क्वेश्चन रिसर्च के आ चुके हैं वो अलग है, टीचिंग के अलग है, आई सी टी के अलग है। प्लस में सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि type of research, type of hypothesis, type of sampling, unit में से भी सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, आपको नोट्स दिए जाएंगे, प्लस में आपको वीडियोज़ के जरिए बताया जाएगा। और लाइव मॉक टेस्ट होगा आपका हमारी ऐप में और इसमें वीडियोस भी मिलेंगे और प्लस में ऐप में भी आप लाइव मॉक टेस्ट दे के देख सकते हैं।
और किसी भी तरह की तरह की अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी हेल्प ले सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है दोस्तों eight seven zero eight three two one zero one zero पे। अगर आपको कोई क्वेरी पूछनी है तो आप हमें इस पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। और नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके अभी इस कोर्स को बाय कीजिए दोस्तों, क्योंकि आज रात दस बजे ये ऑफर ख़त्म हो रहा है। चलिए दोस्तों, अब हम अपने टॉपिक के बारे में जानते हैं। टॉपिक है हमारा टाइप ऑफ कंप्यूटर मेमोरी, और इससे रिलेटेड रिलेटेड जितनी भी हमारी मेमोरीज हैं, चाहे वो रैम हो, रोम हो, cache memory, main memory, primary memory, उन सभी के बारे में जानेंगे। लेकिन इससे पहले दोस्तों हमारे सामने कुछ बेसिक टर्म्स हैं, उनके बारे में जानना ज़रूरी है, तो उसको हम देखते हैं। और कंप्यूटर में आपने रजिस्टर्स और कैसे मेमोरी के बारे में बहुत सुना होगा, तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं रजिस्टर्स क्या होते हैं। Register are either dedicated or general purpose small area memory on the C P U. अब देखिए, सीपीयू के ऊपर ये छोटे छोटे भाग होते हैं, छोटा छोटा पार्ट्स होता है ये। अब हमें ये समझना ज़रूरी है कि हमारा सीपीयू क्या होता है। देखिए, सीपीयू आपको जो हमारा मदरबोर्ड होता है, कंप्यूटर के अंदर एक बक्सा देखा होगा आपने, साइड में रखा हुआ होता है, और उस बक्से के अंदर हमारा मदरबोर्ड होता है ग्रीन, और उसके अंदर ये आपने देखा होगा कई बार सीपीयू, ये छोटी सी चिप होती है, इतनी तरह की इंटेल की होती है। तो इसके अंदर दोस्तों ये हमारा सीपीयू होता है, और इस सीपीयू के अंदर ये देखिए ये छोटे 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 पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इसके अंदर क्या होते हैं, हमारे रजिस्टर्स होते हैं और प्लस में कैसे मेमोरी होती है जी। और आपको यहाँ पे यहाँ भी देख सकते हैं इसमें, ये देखिए ये हमारा सीपीयू है। सीपीयू के अंदर ये देखिए मेमोरी यूनिट, मेमोरी यूनिट में कैसे मेमोरी और रजिस्टर मेमोरी। ये देखिए ये जो पार्ट है ना, यहाँ पे हमारी ये रजिस्टर्स और कैसे मेमोरी होती है। अब हम बात करते हैं रजिस्टर क्या होते हैं, इनका काम क्या होता है। ये देखिए इसमें जैसे पहले ही बताया है कि ये एक छोटा सा पार्ट होता है जो हमारा सीपीयू पे आ, होता है। These are the fastest area of memory in your computer but they are also smallest. ये देखिए ये जो पार्ट होता है दोस्तों, ये मेमोरी हमारी सबसे तेज़ मेमोरी होती है कंप्यूटर में, लेकिन इसका साइज बहुत छोटा होता है। और कैसे क्या होता है, कैसे are again area of memory on C P U, ये भी क्या है हमारा सीपीयू के ऊपर होता है। और ये क्या करता है, ये इंस्ट्रक्शंस लेता है और उसी के अनुसार ये कार्रवाई आगे करता है। जैसे हम मान के चले कीबोर्ड से हमने कोई इंस्ट्रक्शंस दिया, उसको ये आगे प्रोसेस करने के काम आता है जी। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये रजिस्टर्स और कैसे दोनों थोड़ी सी बेसिक समझ में आई होगी इसके बारे में जी। और अब हम बात करते हैं दोस्तों हमारी जो कंप्यूटर मेमोरी है उसको समझने की कोशिश करते हैं। मैं थोड़ी सी स्क्रीन छोटी कर लेता हूँ इसकी ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाइए। रुकिए, ये देखिए ये हमारी कंप्यूटर मेमोरी है दोस्तों।
इसमें देखिए कंप्यूटर मेमोरी, कंप्यूटर मेमोरी हमारी मुख्य रूप से दो तरह की होती है, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। और इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ये मैंने ग्रीन कलर कर लिया जी। देखिए प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी को बहुत ही आसानी से समझेंगे आप, ध्यान ध्यान देना हर एक चीज़ पे। देखिए प्राइमरी मेमोरी के अंदर हमारा क्या होता है, इसको हम इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं और प्राइमरी मेमोरी भी कहते हैं। और इसमें Cache मेमोरी और मेन मेमोरी दो तरह की मेमोरी होती है। और आगे फर्दर इसको किस तरीके से डिवाइड किया गया है वो हम देखते हैं। देखिए मेन मेमोरी के अंदर एक आती है हमारी वोलेटाइल मेमोरी और दूसरी आती है हमारी नॉन वोलेटाइल मेमोरी। और वोलेटाइल मेमोरी के अंदर आता है हमारा आर ए एम, रैम आता है, और नॉन वोलेटाइल के अंदर आता है हमारा रोम, आर ओ एम। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे हम, याद करने की एक छोटी सी ट्रिक मैं आपको बताता हूँ, उससे आप अच्छे से समझ जाएंगे। अब देखिए इंडिया के अंदर, भारत में जो हिंदू धर्म में है उसमें क्या बोला जाता है, राम राम बोला जाता है ना, राम राम बोला जाता है या फिर रोम रोम बोला जाता है, क्या बोला जाता है, राम राम बोला जाता है या रोम रोम बोला जाता है? राम राम बोला जाता है ना। तो क्या होगा इसमें, ये देखिए क्या राम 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 बोला जाता है, ये देखो राम राम बोला जाता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, रैम जो है वो हमारी क्या है, वोलेटाइल मेमोरी है। और जो रोम है, रोम नहीं बोला जाता, रोम जो है नहीं बोला जाता जी। तो ये क्या हो गया हमारी रोम क्या होगी, हमारी नॉन वोलेटाइल मेमोरी होगी जी। ये छोटी सी ट्रिक है, आप लोगों के समझ में आई होगी और आपको उम्मीद करता हूँ याद रहेगी आगे। इसको हम इरेज कर लेते हैं और फिर आगे हम समझाते हैं इसको जी। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये हमारे हर एग्जाम में पूछा जाता है रैम और रोम के बारे में, वोलेटाइल है, नॉन वोलेटाइल है, क्या है, कैसे है। और इसमें बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैंने आपको छोटी सी ट्रिक यहाँ पे बता दी है। देखिए एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, जो राम राम बोला जाता है, ठीक है, राम राम बोला जाता है, तो रैम क्या होगी हमारी वोलेटाइल मेमोरी, और रोम क्या होगी हमारी नॉन वोलेटाइल मेमोरी होगी। इस तरह से इसको आप याद रख सकते हैं। और रैम को फर्दर आगे डायनेमिक रैम और स्टैटिक्स रैम के अंदर डिवाइड करते हैं। और रोम को हम पी रोम, ई रोम और ई पी रोम के अंदर डिवाइड करते हैं जी। तो ये बताइए दोस्तों, यहाँ तक बताइए कमेंट बॉक्स में कि यहाँ तक ये सिस्टम आपको इतना समझ में आया क्या? हम थोड़ा बेसिक लेके चलेंगे दोस्तों और उसके बाद में एडवांस चीज़ें करते जाएंगे जी। सबसे पहले आपको प्राइमरी मेमोरी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्राइमरी मेमोरी के अंदर हमारी कैसे मेमोरी होती है, फिर मेन मेमोरी होती है, फिर वोलेटाइल, नॉन वोलेटाइल, और वोलेटाइल रैम होती है, नॉन वोलेटाइल हमारी रोम होती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं यहाँ पे आपको साथ के साथ क्लियर करता हुआ चलूँ कि इसमें जो सबसे छोटी इकाई होती है हमारी, सबसे छोटी यूनिट जो होती है वो क्या होती है, रजिस्टर होती है।
रजिस्टर होती है। ये हम करके आए हैं, रजिस्टर हमने किया था ना पीछे, बहुत ही छोटे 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 पार्ट्स होते हैं सीपीयू पे, तो रजिस्टर की जो स्पीड होती है वो सबसे तेज होती है। उसके बाद में नंबर देखिए, नंबर एक पे हमारा क्या आ गया, रजिस्टर आ गया। नंबर दो पे क्या आ गई हमारी कैश मेमोरी आ गई। नंबर तीन पे क्या आ गई हमारी मेन मेमोरी आ गई। और ये तीनों की तीनों क्या है दोस्तों, रजिस्टर रजिस्टर और कैश मेमोरी और मेन मेमोरी, ये तीनों की तीनों क्या है हमारी इंटरनल मेमोरी भी इसको हम बोलते हैं जी। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको प्राइमरी मेमोरी यहाँ तक ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए जी। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों, हमारे पास आती है सेकेंडरी मेमोरी आती है। सेकेंडरी मेमोरी को और समझते हैं, मैं इरेज यहाँ पे कर देता हूँ इसको जी। सेकेंडरी मेमोरी के अंदर हम देखते हैं दोस्तों क्या होता है। सेकेंडरी मेमोरी जो होती है वो एक्सटर्नल मेमोरी भी इसको बोलते हैं, ये बाहर से मेमोरी लगाई जाती है कंप्यूटर के अंदर। और इसमें देखिए इसको सेकेंडरी मेमोरी बोलते हैं और इसको एक्सटर्नल मेमोरी भी बोलते हैं। और जो एक्सटर्नल मेमोरी जितनी भी होती है हमारी सेकेंडरी, वो नॉन वोलेटाइल होती है। ये चीज़ आप याद रखना, ये हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये जितनी भी मैं मेमोरी करवा रहा हूँ इससे रिलेटेड जो भी हमारे क्वेश्चन आज तक आए हैं वो सारे क्वेश्चन करेंगे हम और आप खुद उनका आंसर देंगे। देखना आप कितना आसानी से आंसर दे सकते हैं इनका। देखिए सेकेंडरी मेमोरी के अंदर हमारी जो नॉन वोलेटाइल है उसमें किस तरह की मेमोरी आती है। नंबर एक पे आती है दोस्तों मैग्नेटिक डिस्क। मैग्नेटिक डिस्क के अंदर हमारी होती है फ्लॉपी डिस्क और एच डी डी यानी कि हार्ड डिस्क ड्राइव। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैंने पिक्चर यहाँ पे बना रखी है, इस तरह की ये हार्ड डिस्क है हमारी और ये हमारी फ्लॉपी डिस्क है जी। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों ऑप्टिकल डिस्क की बात करते हैं। ऑप्टिकल डिस्क के अंदर हमारा क्या होता है दोस्तों, ये हो गया हमारा सी डी रोम हो गया, फिर डी वी डी हो गया, ब्लू रे डिस्क हो गया और एच वी डी हो गया। अब देखिए ऑप्टिकल को आप याद कैसे करेंगे, आप यहाँ पे इसकी फोटोज़ भी देख सकते हैं। ये जो हमारी सी डी होगी, सी डी प्लेयर होते थे ना पहले, सी डी प्लेयर जी, ये सी डी होगी और ये हमारी डी वी डी होगी, ये हमारी ब्लू रे डिस्क होगी। अच्छा, इसमें मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। कई दोस्त पूछेंगे कि सर इसके अंदर डिफरेंस क्या है जी। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको चीज़ें दिखाता हूँ ताकि अच्छे से चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। देखिए शायद आपको यहाँ से दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। जो सीडी जो होती है ना दोस्तों, सीडी का जो साइज़ होता है होता है सात सौ एम बी होता है जी। और जो डी वी डी होता है, डी वी डी का साइज़ करीब साढ़े चार जी बी के करीब इसमें होता है जी। और ब्लू रे डिस्क होते हैं, इसका साइज़ जो होता है पच्चीस जी बी के करीब होता है। ये साइज़ के अंदर और क्वालिटी के अंदर इनका डिफरेंस पाया जाता है। तो ऑप्टिकल डिवाइस आपको पता चल गया। और ऑप्टिकल देखिए एग्जाम के अंदर कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से ऑप्टिकल डिवाइस कौन कौन सी है। तो आपको कैसे याद रखना, देखिए ऑप्टिकल के अंदर क्या आ रहा है, ओ आ रहा है ना ऑप्टिकल के अंदर। देखिए ऑप्टिकल, ये देखिए ऑप्टिकल के अंदर ओ आ रहा है, ओ क्या है, गोल है ना। तो गोल गोल जो भी हमारी मेमोरी है, गोल गोल क्या है हमारी, सी डी होगी, डी वी डी होगी, ब्लू रे डिस्क होगी, ये गोल है ना, चक्री है। तो जितनी भी हमारी चक्री है, प्लेट है, वो हमारी क्या हो जाएगी, ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव हमारी हो जाएगी। और मैं आगे आपको दिखाऊंगा किस तरह से क्वेश्चन आए हैं जी। आगे हम बात करते हैं दोस्तों मैग्नेटिक टेप की बात करते हैं। मैग्नेटिक टेप के अंदर क्या होता है दोस्तों, इसमें हमारी पहले जैसे टेप रिकॉर्डर होता था और हमारे वी सी आर होते थे, उसमें हम आ, कैसेट डालते थे ना, कैसेट डाल के गाने सुनते थे। और आ, आपने किस किस लोगों ने वो कैसेट यूज़ की है, वी सी आर किसने यूज़ किया हुआ है, टेप रिकॉर्डर किसने यूज़ किया हुआ है, कमेंट बॉक्स में लिखना जी, ज़रूर लिखना। कौन से क्षेत्र से हैं आप, इंडिया में कौन सी जगह से हैं और आपने किस किस ने यूज़ किया वो लिखना, देखते हैं यार जी। आगे हम बात करते हैं दोस्तों फ्लैश मेमोरी की बात करते हैं। फ्लैश मेमोरी के अंदर आता है हमारा मेमोरी कार्ड आ गया, पेन ड्राइव आ गई, यू एस बी आ गई और S S D solid state drive आ गई। आप इसमें यहाँ पे फोटोज भी देख सकते हैं, ये देखिए ये पेन ड्राइव है, ये हमारी चिप्स है और मेमोरी कार्ड है। तो ये हमारी क्या है दोस्तों, सारी की सारी फ्लैश मेमोरी है जी। वेरी गुड दोस्तों, तो यहाँ से आपको समझ में आए, ये चीज़ें समझ में आई जी। ये आपका जो सेकंड पार्ट है, मैं एक बार फिर से इसको इरेज कर देता हूँ जी। सेकंड पार्ट जो है हमारा सेकेंडरी मेमोरी, ये आपको समझ में आया ना। सेकेंडरी मेमोरी से हमारे जो क्वेश्चन बनते हैं वो ये ये पूछते हैं भाई निम्नलिखित में से नॉन वोलेटाइल मेमोरी कौन सी है। तो नॉन वोलेटाइल कौन सी हमारी सेकेंडरी मेमोरी क्या है, नॉन वोलेटाइल है। और अगला जो क्वेश्चन पूछते हैं दोस्तों, इसमें ये पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव कौन सी है, मैग्नेटिक ड्राइव कौन सी है, वो हमें देखना है। और प्लस में एक और क्वेश्चन आता है इसमें से कि हमें सीक्वेंस के अंदर लगानी होती है चीज़ों को, और सीक्वेंस में हम ये पूछ लेंगे, जैसे वो दे देंगे एग्जाम के अंदर Cache मेमोरी दे देंगे, मैग्नेटिक डिस्क दे देंगे और वो दे देंगे फ्लैश मेमोरी दे देंगे और फिर नॉन वोलेटाइल दे देंगे, जैसे रैम दे देंगे, और फिर कहेंगे कि इनको सीक्वेंस में लगाइए जी। तो सीक्वेंस में एक थोड़ा सा यहाँ पे मैं नीचे बता देता हूँ इसका तरीका। ये देखिए स्पीड के मामले में अगर हम बात करें, देखिए डिक्रीजिंग ऑर्डर, डिक्रीजिंग ऑर्डर यानी कि सबसे तेज स्पीड किसकी है, उसके बाद में उससे कम किसकी है, उससे कम किसकी है, उससे कम किसकी है। इस तरीके से अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो स्पीड होती है दोस्तों वो रजिस्टर्स की होती है, सीपीयू रजिस्टर की सबसे ज़्यादा स्पीड होती है, लेकिन इनका साइज़ बहुत छोटा होता है। और उसके बाद में नंबर दो पे आती है Cache मेमोरी, फिर आती है मेन मेमोरी। मेन मेमोरी के अंदर ये बताया था ना हमने, वोलेटाइल, नॉन वोलेटाइल, रैम और रोम हमारी मेन मेमोरी में आते हैं जी। और उसके बाद में हमारी सेकेंडरी स्टोरेज ये आ गई, हमारी सारी की सारी यहाँ पे जो है ये सारी की सारी सेकेंडरी स्टोरेज आ गई। इनकी जो स्पीड होती है वो स्लो होती है, लेकिन इनका साइज बड़ा होता है। अगर हम देखिए स्पीड के मामले में बात करें तो सबसे बड़ी कौन होगी, सीपीयू होगी। और अगर हम बात करें, सॉरी यहाँ पे उसकी स्पीड की बात कर रहे थे हम, स्पीड के मामले में सीपीयू का साइज़ बड़ा होगा, लेकिन अगर हम साइज़ की बात करें, साइज़ की बात करें तो साइज़ के अंदर सबसे बड़ी जो होगी वो हमारी सेकेंडरी स्टोरेज होगी, उसके बाद में हमारी मेन मेमोरी होगी, फिर Cache मेमोरी होगी और फिर Cpu Register, यानी कि ये उल्टा हो जाएगा, इनका क्रम जो है उल्टा हो जाएगा। तो Cpu Register बहुत छोटा हो जाएगा और इसकी स्पीड तेज़ होगी जी। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी जी। तो चलिए अब हम आगे एक एक दो चीज़ें और देखते हैं जी। ये मैंने चीज़ें आपको बताई थी। ये देखिए speed increase as we go from top to bottom, ये देखिए गो फ्रॉम टॉप टू, ये देखिए यहाँ पे जो स्पीड है वो बढ़ती जाएगी इसके अंदर, इसकी स्पीड ज़्यादा है, इसकी कम है, फिर इसकी कम है, इसकी कम है, इसकी कम है, इसकी कम है। ये देखिए, और ये तीनों की तीनों हमारी क्या है, इंटरनल मेमोरी है, और ये हमारी क्या है, एक्सटर्नल मेमोरी है जी। ये भी आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है निम्नलिखित में से कौन सी एक्सटर्नल मेमोरी है, कौन सी इंटरनल मेमोरी है जी। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों, हमारा है रैम और रोम। रैम और रोम के अंदर क्या डिफरेंस है वो हम जान लेते हैं, और उसके बाद में बस जल्दी ही इससे रिलेटेड जो भी हमारे क्वेश्चन आए वो सारे के सारे क्वेश्चन हम करेंगे जी। रैम जो होती है दोस्तों हमारी वो क्या है, वोलेटाइल होती है या नॉन वोलेटाइल? राम राम बोलते हैं, है ना, राम राम बोलते हैं ना, तो ये क्या हो गया हमारा वोलेटाइल मेमोरी होगी, और इसे हम टेम्परेरी टेम्परेरी मेमोरी भी बोलते हैं जी। और बट रोम जो होती है इसको नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, और ये क्या है हमारी परमानेंट मेमोरी है जी। और जो रैम है it is right और इसे रीड और राइट कर सकते हैं, और लेकिन ये क्या है, it is read only memory. इनकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए दोस्तों, रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम की फुल फॉर्म, और रोम की रीड ओनली मेमोरी, ये इसकी फुल फॉर्म है जी। और इसके अंदर एक और जो चीज़ होती है दोस्तों, it is working area of computer, और ये क्या है, it is startup memory of the computer which store the startup information. जो ये क्वेश्चन आता है दोस्तों हमारा एग्जाम के अंदर बहुत बार क्वेश्चन आया, हर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि बी आई ओ एस किसके द्वारा स्टार्टअप किया जाता है, तो वो रोम के द्वारा। और अलग अलग तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो किसका उपयोग किया जाता है, रोम को इस्तेमाल किया जाता है। तो ये स्टार्टअप रूटीन के अंदर इसका काम आता है, रोम का काम आता है जी। मैं आगे आपको अभी दिखाऊंगा किस तरह से इसके क्वेश्चन आए, और आप सभी को उन सभी क्वेश्चन का आंसर देना है। जो जो दोस्त उनका आंसर नहीं देगा उनकी कुटाई होगी। चलिए तो अब हम इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए वो क्वेश्चन करें। Are you ready? जी वाह, क्या बात है, वेरी गुड वेरी गुड दोस्तों, शाबाश। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, इसका आंसर दीजिए दोस्तों, इसका आंसर क्या होगा। और इस क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है कि इसमें पूछा हुआ computer memory type from highest to lowest speed, सबसे तेज़ स्पीड से सबसे कम स्पीड में हमें हमें सीक्वेंस बतानी है किसकी है। तो इसका आंसर दीजिए। आप चाहे तो दोस्तों हर क्वेश्चन को आप रोक के उसका आंसर सोच सकते हैं क्या होगा, और कमेंट बॉक्स में उसका आंसर आपको लिखना है। और मैं इसका आंसर आपको बता देता हूँ, इसका आंसर क्या होना चाहिए बताओ आप अपने हिसाब से। इसका आंसर होगा दोस्तों Cpu Register, इसकी स्पीड जो होती है सबसे ज़्यादा तेज़ होती है, उसके बाद में Cache मेमोरी, फिर मेन मेमोरी, और फिर हमारी सेकेंडरी स्टोरेज। तो ये स्पीड के मामले में इस तरह से है जी।
अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपको सभी को देके जाता हूँ, उसका आंसर देना सभी दोस्तों को, थर्टी नाइन क्वेश्चन नंबर का, कि इसमें यहाँ पे तो स्पीड के मामले में पूछा हुआ, ये देखिए किसके मामले में पूछा हुआ, स्पीड के मामले में। अगर मैं साइज के बारे में बात करूँ तो साइज के बारे में बताइए सबसे बड़ा साइज किसका है, फिर उससे छोटा किसका है, उसका उससे छोटा किसका है। साइज के बारे में अगर पूछ लिया जाए, साइज के बारे में पूछ लिया जाए तो इसका राइट आंसर क्या हुआ, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर लिखिए कमेंट बॉक्स में जी। चलिए अगला क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है which of the following correct listed computer memory type from the lowest to highest speed. अब देखिए इन्होंने क्या पूछ लिया, लोवेस्ट टू हाईएस्ट स्पीड, सबसे कम स्पीड से तेज स्पीड किसकी होगी। अब उसने क्या है उल्टा पूछ लिया ना, तो इसका आंसर बताइए दोस्तों क्या होगा, क्या होगा। ये हमारी कैश मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी, ये देखिए इसकी तो तेज़ होती है ना और इसकी कम होती है, ये तो होगा नहीं। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों main memory, cache memory, secondary storage, ये भी नहीं होगा। ये देखिए ये होगा इसका राइट आंसर, ऑप्शन थ्री होगा, सेकेंडरी स्टोरेज, मेन मेमोरी और फिर कैश मेमोरी जी, यही होगा ना इसका राइट आंसर। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए दोस्तों इसका मैं राइट आंसर आपको दिखा देता हूँ। इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री है भाई, बिल्कुल सही दोस्तों, वेरी गुड भाई, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शाबाश जी। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं भाई। और इससे रिलेटेड आगे जो क्वेश्चन है उन सभी क्वेश्चन को हम देखते हैं। देखिए आगे क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, ये आ गया ऑप्टिकल, सिर्फ ऑप्टिकल डिवाइस कौन सी है वो हमें बताना है। ये देखिए सिर्फ ऑप्टिकल स्टोरेज कौन कौन सी है, ऑप्टिकल, ठीक है। ऑप्टिकल के अंदर मैंने आपको ट्रिक बताई थी। ऑप्टिकल के अंदर क्या होता है हमारा ओ होता है ना, ओ मतलब जो भी हमारी चक्री की डिवाइसेस है, गोल गोल चक्री की जो डिवाइसेस है वो हमारी क्या हो जाएगी, सारी ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, क्या होगा भैया बताओ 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 जी। यू एस बी है, यू एस बी क्या होती है हमारी, यू एस बी तो ऐसी होती है ना, पेन ड्राइव होती है, इसमें इस तरीके से आगे लगी हुई होती है, इसको हम कंप्यूटर में लगाते हैं। तो ये तो गोल नहीं है, तो ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर कट हो गया। और उसके बाद में हम बात करते हैं जैसे यू एस बी की बात करते हैं, इसमें भी यू एस बी आ गया, ये भी नहीं होगा। और मेमोरी स्टिक है, ये भी नहीं होगा हमारा, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं जैसे इसमें भी क्या आ गया, मेमोरी स्टिक आ गया, यू एस बी आ गया, तो ये भी राइट आंसर नहीं होगा। और अब देखिए ऑप्शन नंबर फोर, डी वी डी क्या है, डी वी डी हमारी गोल है, सी डी ये भी गोल है, ये भी गोल है और ये भी हमारी गोल है, ये चारों की चारों गोल है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यस जी बिल्कुल सही है दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे आंसर दिखा भी देता हूँ इसका। जी बिल्कुल सही है दोस्तों, इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर है। वेरी गुड भाई, वेरी गुड दोस्तों, बहुत अच्छे, शाबाश भाई। तो आ रहा है ना मजा दोस्तों जी। सभी क्वेश्चन हम आपको करवाएंगे आज की इस वीडियो में, बने रहना हमारे साथ। और रियल में कह रहा हूँ बहुत ही धमाकेदार वीडियो ये आज होने वाली है जी। और इससे पहले इस तरह से आपको किसी ने नहीं सिखाया होगा जैसे आज हम आपको सिखा रहे हैं जी। आगे दोस्तों हमारा when a computer is booting B I O S is loaded to the memory. अभी देखिए ये हमने करवाया था ना आपको जी, जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो बी आई ओ एस किसके द्वारा लोड किया जाता है, बताओ बताओ क्या होगा इसका राइट आंसर, बताया था मैंने।
बताया था क्या होगा, ये देखिए ये चीज़ें तो होगी नहीं, सी डी रोम और टी सी पी ये तो होगा नहीं, इनके बारे में तो हमने पढ़ा नहीं था। अब मेरे को पता है आप कंफ्यूज हो, रैम होगा या रोम होगा, क्या होगा भैया इसमें से, है ना जी। चलिए इसका आंसर मैं बताऊं, इसका आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर, हाँ जो आप कह रहे हैं वही होगा इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू होगा जी, रोम। रोम के द्वारा हमारा बी आई ओ एस लोड किया जाता है, स्टार्टअप रूटीन को निर्धारित किया जाता है। ये देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए ये ना हमारा यहाँ पे रोम है और ये देखिए startup memory of the computer, ये देखिए ये बिल्कुल सही है जी। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं दोस्तों। और इससे रिलेटेड आगे हम क्वेश्चन देखते हैं जो हमारे क्वेश्चन आए हैं। देखिए आगे हमारा क्वेश्चन है दोस्तों रैम। रैम जो है वो किस तरह की मेमोरी है वो हमें बताना है जी। तो अब एग्जाम में क्वेश्चन जब आता है ये तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, यार पढ़ा तो था यार, रोम यार वोलेटाइल है रैम या नॉन वोलेटाइल, समझ में नहीं आ रहा यार, कंफ्यूज हो जाते हैं, ऐसे हो जाते हैं ना, मेरे को पता है जी। और मैंने आपको ट्रिक क्या बताई थी, राम राम बोला जाता है या क्या बोल, राम राम बोला जाता है ना, राम राम बोला जाता है ना इंडिया के अंदर जी, राम राम बोला जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, हमारी वोलेटाइल मेमोरी हो जाएगी जी दोस्तों। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इसको याद रख सकते हैं। और इसका आंसर भी मैं आपको दिखा देता हूँ जी, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। वेरी गुड वेरी गुड दोस्तों, शाबाश, बिल्कुल सही है यार जी, आप सही सोच रहे हैं। तो आ रहा है ना मज़ा दोस्तों। अगर आपको रियल में मज़ा आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और एक शिकायत है दोस्तों मुझे आप सभी दोस्तों से, आप लोग यार वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, लेकिन यार आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्यों नहीं करते आप? सब्सक्राइब कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को ऐसे ही देखते रहें जी। अगला हम क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, ये देखिए is a type of memory circuit that hold computer startup routine. ये देखिए ये दोबारा से आ गया ना हमारा, ये देखिए ये क्वेश्चन आ गया हमारा, स्टार्टअप रूटीन को कौन निर्धारित करता है। और नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों कौन सा क्वेश्चन कब आया हुआ है, ये हमारा जून दो हज़ार सोलह में क्वेश्चन आया है। और स्टार्टअप रूटीन को कौन निर्धारित करता है हमारा, कौन करता है, रोम। यस यस यस, और रोम निर्धारित करता है। और यही क्वेश्चन हमारा पीछे था, ये देखिए आ, ये रहा, ये देखिए बी I S को जब लोड किया जाता है तो ये क्या है, जून दो हज़ार चौदह में आया था और ये दो हज़ार सोलह में आया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह से हमारे क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं बार बार जी। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कथन अभिकथन के क्वेश्चन है। इसमें आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, बोलते हैं यार कथन अभिकथन के नहीं होते, कथन अभिकथन के नहीं होते, या ये आप बात बोलते हैं ना जी, तो आज ये डर भी आपका निकल जाएगा। देखिए इसके अंदर क्या है हमारा सबसे पहला जो पी कथन है, इसमें क्या कह रहा है, read only memory ROM is volatile memory. बताओ भाई बताओ, रोम क्या है, वोलेटाइल मेमोरी है क्या, क्या है बताओ। हम रोम रोम बोलते हैं क्या? नहीं बोलते ना, नहीं बोलते तो नहीं, ये वोलेटाइल नहीं है, तो ये कट हो जाएगा जी। रैंडम एक्सेस मेमोरी जी, RAM is a volatile memory, yes जी, ये बात तो इसकी सही है भाई, क्यों तो ये सही कह रहा है। आगे हम बात बात करते हैं secondary memory is volatile memory. Secondary memory है वो वोलेटाइल है क्या? हम्म क्या होगा, क्या पढ़ा था हमने, ये है non volatile memory. Yes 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 जी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो ये भी आंसर नहीं होगा तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर ओनली क्यू इसका राइट आंसर होगा। ये देखिए ओनली क्यू, ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको आंसर दिखा देता हूँ, ये देखिए ओनली क्यू इसका राइट आंसर है जी। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही यहाँ पे दिखा दी थी सारी चीज़ें। ये देखिए सेकेंडरी स्टोरेज क्या थी हमारी, नॉन वोलेटाइल थी ना, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए ये नॉन वोलेटाइल हमारी मेमोरी है जी। चलिए अब हम इससे रिलेटेड जो और क्वेश्चन आए उन सभी क्वेश्चन को करते हैं। और आप यार आप कंजूसी मत बरतो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको ये नोट्स चाहिए ना तो आप हमारा पेड कोर्स जरूर ज्वाइन करना भाई। लिंक आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसमें आपको all ten unit study notes मिलेंगे, वीडियोस मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे, पेपर मिलेंगे, बहुत कुछ उसमें आपको मिल रहा है जी। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following computer component fastest in term of the speed of access. ये देखिए ये बता रहा है कि स्पीड के मामले में सबसे तेज कौन सा है वो हमें बताना है स्पीड के मामले में। तो क्या होगा, यू एस बी होगा क्या, या फिर सॉलिड स्टेट ड्राइव होगा, या फिर रैम होगा, या फिर हार्ड डिस्क होगी, क्या होगा स्पीड के मामले में क्या होगा, इसका राइट आंसर बताओ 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 इसका राइट आंसर क्या होगा जी। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों रैम, इसका राइट आंसर होगा जी। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने, रैम होगा। कई दोस्त इसका एस एस डी बोल रहे हैं, नहीं जी एस एस डी इसका राइट आंसर नहीं होगा। मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ, पीछे आ जाते हैं हम अपने इसके अंदर जी। ये देखिए स्पीड की जब हम बात करते हैं तो रजिस्टर जो मेमोरी है, रजिस्टर मेमोरी का नंबर एक पे स्थान था, फिर नंबर दो पे Cache मेमोरी, नंबर तीन पे ये था हमारी मेन मेमोरी, और मेन मेमोरी के अंदर रैम और रोम आती है, और नंबर चार पे जो होगा हमारा मैग्नेटिक डिस्क, नंबर पाँच पे होगा ऑप्टिकल डिस्क, नंबर छः पे होगा मैग्नेटिक टेप, नंबर सात पे होगा हमारा फ्लैश मेमोरी। तो यहाँ यहाँ पे मैंने ऑलरेडी सीक्वेंस में चीज़ें लगाई हुई है, तो आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं भाई। और उसमें क्या क्या दिया हुआ था, एस एस डी दिया हुआ था और मेमोरी कार्ड दिया हुआ था और कई चीज़ें दी हुई थी। तो उसमें जो रैम है, रैम की जो स्पीड है वो सबसे तेज़ होगी जी। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं भाई, आपको वो ग्राफ देखने की ज़रूरत है। अगला क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों, देखिए not consider as a form of secondary storage. Secondary storage के अंदर हमारा क्या नहीं आता वो हमें बताना है। तो सेकेंडरी स्टोरेज में क्या नहीं आता बताओ भाई। सेकेंडरी स्टोरेज ये देखिए हमने इस तरीके से बनाया था ना, इस तरीके से बनाया था है ना, यहाँ पे रैम था, यहाँ पे रोम था। ये क्या थी हमारी प्राइमरी मेमोरी और ये क्या थी हमारी सेकेंडरी स्टोरेज। यहाँ पे इस तरीके से हमने बनाई थी। तो उसमें आप देखिए क्या होगा, आ, हमारा फ्लॉपी डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क और ये फ्लैश ड्राइव, ये तीनों की तीनों क्या हमारी सेकेंडरी स्टोरेज है, और ये हमारी रैम क्या हो जाएगी, हमारी प्राइमरी मेमोरी हो जाएगी। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा भाई। वेरी गुड भाई, वेरी गुड दोस्तों, शाबाश। चलिए अगला क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी संग्रहण युक्ति सर्वाधिक आंकड़ा संग्रहित करती है? सबसे ज्यादा आंकड़ा कौन संग्रहित करती है? तो वो है दोस्तों हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में सबसे ज्यादा स्टोरेज आती है जी। आगे हम बात करते हैं दोस्तों इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आए हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है हमारा, what is meant by the RAM. RAM का क्या मतलब वो, वो हमें बताना है। अब देखिए इसके अंदर memory which can only be read, read के, केवल रीड किसके अंदर कर सकते थे हम, क्या था हमारा रीड, जो हमारी रोम है, रोम को R O M read only memory, केवल रीड किसे कर सकते हैं, रोम को कर सकते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। Memory which can be written, ये भी गलत हो जाएगा हमारा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Memory which can be both read and write, इसे रीड भी कर सकते हैं राइट भी कर सकते हैं, ये हमारी क्या होगी, रैम होगी जी। तो राइट आंसर इसका फोर होगा भाई। वेरी गुड दोस्तों, वेरी गुड, शाबाश। चलिए अगला क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा कथन अभिकथन का फिर से आ गया। कथन अभिकथन का जो भूत घुसा ना आपके अंदर, उसे मैं निकाल के छोड़ूंगा जी। देखिए ये हमारे स्टेटमेंट वन क्या है, example of primary memory is RAM. RAM क्या है, हमारी प्राइमरी मेमोरी है, यस बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है जी। तो ऑप्शन स्टेटमेंट वन इसकी बिल्कुल सही है, जो प्राइमरी मेमोरी के अंदर हमारी रैम आती है। एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी स्टोरेज क्या है, pen drive, secondary storage pen drive जी बिल्कुल सही है, दोनों की दोनों चीज़ें इसकी सही है, तो ये इसका राइट आंसर सही होगा। ये आया हमारा तीस सितंबर दो हज़ार बीस मॉर्निंग शिफ्ट में क्वेश्चन आया है और इसका आंसर देखिए जी, ए आंसर है इसका, दोनों की दोनों स्टेटमेंट हमारी सही है जी। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों, बहुत से क्वेश्चन यहाँ पे है दोस्तों, बहुत से क्वेश्चन है, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको हमारी ऐप निमिज नेट में मिल जाएंगे। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, अगला क्वेश्चन है, एक मिनट रुकिए, इसको हम ऐसे करते हैं, यहाँ पे ये आगे हम ये आगे ड्रॉ पे, Cache memory is faster than random access memory ji, RAM से ज़्यादा तेज़ होती है क्या Cache मेमोरी हमारी? हम्म बताओ बताओ बताओ, सोच के बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा जी। बिल्कुल सही है जी, Cache मेमोरी जो है वो तेज़ होती है, रैम से ज़्यादा तेज़ होती है, तो ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। ऑप्शन दो की बात करते हैं, random access memory is closer to the processor than cache memory. अब ये कह रहा है कि जो रैम जो होती है वो प्रोसेसर के नज़दीक होती है, Cache मेमोरी से ज़्यादा नज़दीक होती है, तो क्या ये बात इसकी सही है? नहीं, ये इसकी बात सही नहीं है, क्योंकि हमने हम पढ़ के आए थे ना दोस्तों, जो हमारी Cache मेमोरी और रजिस्टर मेमोरी क्या है, सीपीयू के अंदर होती है। सीपीयू मैंने आपको दिखाया था, सीपीयू के अंदर जो छोटे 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 पार्ट्स जो होते हैं उसके अंदर हमारी Cache मेमोरी और रजिस्टर मेमोरी होती है जी। तो ऑप्शन दो जो है ये गलत हो जाएगा और वन सही होगा, तो इसमें क्या होगा, one is correct but second is incorrect. देखें इसका राइट आंसर क्या होगा, देखते हुए इसका राइट आंसर क्या होगा, एक मिनट रुको।
जी वाह क्या बात है भाई, वाह भाई वाह, तुमने तो कमाल कर दिया भाई, वाह बेटे वाह, तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई जी। राइट आंसर इसका ऑप्शन थ्री होगा, बिल्कुल सही है दोस्तों, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं अगर आपको फंडा क्लियर हो जाए तो। और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी दोस्तों का फंडा क्लियर हुआ होगा जी। किस किस का फंडा क्लियर हुआ नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये हमारा, external hard disk is primary memory. Hard disk क्या है, प्राइमरी मेमोरी है क्या? हम्म ये सेकेंडरी मेमोरी है। यस यस यस, ये क्या हमारी सेकेंडरी मेमोरी है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। उसके बाद में हम बात करते हैं in general pen drive have more storage capacity than external hard disk. ये देखिए पेन ड्राइव की मेमोरी ज़्यादा होती है हार्ड डिस्क के आ, आ, उसके कंपैरिजन में। तो क्या ये बात सही कह रहा है? हुँ? मुझे तो सही नहीं लग रही, मेरे को तो दोनों की दोनों बातें गलत लग रही है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, मेरे समर्थन में कौन है, हाथ खड़ा कीजिए, हाथ खड़ा कीजिए जी, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा जी। इसका राइट आंसर दो है। देखो देखो both statement one and second are false, दोनों की दोनों हमारी क्या है, गलत है जी। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। जिस जिसने हाथ खड़ा किया था ना उन सभी का आ, सही है जी, बिल्कुल सही दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन हम करते हैं। और आज मैं दोस्तों एकदम एकदम बढ़िया तरीके से सारी सारा जो फंड है वो क्लियर करके रहूँगा आप लोगों का। मेमोरी के अंदर कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं रहेगा, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं रहेगा जो आपको आए ना। अगला फिर से आ गया दोस्तों हमारा, ये है देखिए ये हमारा स्टार्टअप रूटीन आ गया ना। स्टार्टअप रूटीन, स्टार्टअप रूटीन में क्या होता है, इसका आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में जल्दी से। हमने दो बार ये क्वेश्चन कर लिया, ये क्वेश्चन हमारा तीसरी बार रिपीट हुआ है इसके अंदर, ये ग्यारह नवंबर दो हज़ार बीस को रिपीट हुआ है। तो इसका आंसर दीजिए क्या होगा जी। चलिए अगला क्वेश्चन हम करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, random access memory is volatile and store data currently in use. अब ये देखिए रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या है, ये वोलेटाइल है। रैम क्या है, वोलेटाइल है क्या, राम राम बोलते हैं हम, है ना जी, बिल्कुल सही है। RAM is a store storage medium that retain content even after the supply of electricity has been turn off जी। इसके अंदर रैम के अंदर जो डेटा होता है इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद भी बना रहता है जी। क्या होगा इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर देखते हैं हम, इसका राइट आंसर क्या होगा जी। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन थ्री है कि ए ट्रू है बट और जो आर जो है वो फॉल्स है। ए हमारा ट्रू है। एक मिनट रुकिए, इसमें ये कर लेते हैं जी। ए सही है, ए तो हम पढ़ के आए हैं ना। देखिए रैम क्या है, वो हमारी वोलेटाइल मेमोरी है, बिल्कुल सही बात है इसकी, है ना। और ये क्या है, store data program currently in use. जब हम प्रोग्राम को चलाते हैं, जैसे गेम चला रहे हैं, वीडियो चला रहे हैं, कुछ भी चला रहे हैं, उस समय इसका उपयोग किया जाता है रैम का। और ये जो चीज़ है ना, ये चीज़ इसकी गलत है, supply of electricity has turn off, ये क्या है कि आ, बनी रहती है, ये ये चीज़ इसकी गलत है। तो ये राइट आंसर इसका नहीं है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे हम देखते हैं दोस्तों, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए हैं हमारे।
देखिए रैम के बारे में क्या क्या हमारा सही है वो आप इसमें देख लेना, और जो अलग अलग जो क्वेश्चन है ना दोस्तों वो हम देखते हैं। ये देखिए वही चीज़ है दोस्तों हमारी, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी होगा, RAM is a volatile memory and the amount of RAM is a computer system can affect its performance. ये इसकी बात बिल्कुल सही, ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा जी। अलग क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दो हज़ार इक्कीस में इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आए हैं लेटेस्ट क्वेश्चन वो हम देखते हैं जी। देखिए दो हज़ार इक्कीस में कैसे क्वेश्चन आए हैं हमारे, इसमें हम देखते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी से रिलेटेड ये हमारे क्वेश्चन है और इसका आंसर हम देख लेते हैं दोस्तों। टाइम हमारे पास कम है और क्वेश्चन ज़्यादा है, तो राइट आंसर क्या है इसका, राइट आंसर ऑप्शन थ्री है। ऑप्शन थ्री में क्या है, ए और बी है। ए क्या है, it is an internal chip where data is temporary store. जी बिल्कुल सही है इसका राइट आंसर जी। ये क्या होता है, ए और सी है ना इसका, ये देखिए थ्री था इसका राइट आंसर है ना। एक मिनट में दोबारा से देख लेता हूँ जी, थ्री है इसका राइट आंसर और थ्री के अंदर हमारा क्या है, ए और बी। अरे यार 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 कहाँ गए, ये रहा ए और बी। ए के अंदर क्या है, ये क्या है, टेम्परेरी डेटा होता है इसके अंदर, बिल्कुल सही बात है इसकी बात। और बी के अंदर है it store the part of operating system currently in use. अभी हम पढ़ के आए हैं, इसका उपयोग कब किया जाता है, जब हम कोई गेम चला रहे हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं, कोई भी प्रोग्राम जब हम यूज़ कर रहे हैं उस समय इसका इस्तेमाल किया जाता है जी। तो दोस्तों ये ए और बी इन दोनों दोनों ऑप्शन इसके राइट होंगे जी। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं जी। दोस्तों मज़ा आ रहा है आप लोगों को? अगर आप लोगों को मज़ा आया तो दोस्तों बजा दीजिए ना, घंटी बजा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमारी ऐप निमिज नेट ज़रूर डाउनलोड करना, लिंक आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जी। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों टाइप ऑफ मेमोरी साइज। अब देखिए ये जो मेमोरी साइज है इससे रिलेटेड भी हमारे एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आए हैं और इसको हम जल्दी से देख लेते हैं। इसमें हमारा जो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों वो ये आता है कि इसके जो असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें लगाना होता है। अब देखिए आपने कंप्यूटर में फ़ोटो देखी होगी, अपने फ़ोन में सॉन्ग देखे होंगे, पिक्चर देखी होगी, वीडियो देखी होगी। कोई पाँच एम बी की सॉरी पाँच एम बी की तो फ़ोटो होती थी पहले, आज के समय में तो एम बी में जाती है जी। तो जो फोटोज़ है उनका साइज़ होता है के बी में, एम बी में, जी बी में, ठीक है। तो ये देखिए हमारा सबसे छोटी जो इकाई होती है वो होती है दोस्तों बिट होती है। बिट को बी से रिप्रेजेंट किया जाता है, छोटे बी से, और इसका साइज होता है दोस्तों जीरो और वन के अंदर। उसके बाद हम बात करते हैं निबल की बात करते हैं। निबल के अंदर दोस्तों चार बिट्स होती हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं बाइट्स की बात करते हैं। बाइट्स में बाइट्स को बड़े बी से डिनोट किया जाता है और इसमें एट बिट्स होती है। यहाँ से हमारा क्वेश्चन आता है दोस्तों एग्जाम के अंदर, निबल के अंदर कितनी बाइट्स होती हैं, तो कितनी होती है, चार होती हैं इसके अंदर, ठीक है। तो ये आप याद रखना। फिर हम बात करते हैं केबी की बात करते हैं। केबी में एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं, एम बी में एक हज़ार चौबीस किलो बाइट होती है। ये देखिए ये इसके अंदर पीछे लगता जाएगा, किलो बाइट हो गया। और जीबी के अंदर हम बात करें तो एक हज़ार चौबीस एम बी हो जाए, ये देखिए मेगाबाइट। और टीबी की हम बात करें तो एक हज़ार चौबीस जी बी हो जाएगा। और पी बी की बात करें तो पेटाबाइट में एक हज़ार चौबीस टेराबाइट हो जाएगा। फिर हम एक्साबाइट की बात करें तो ई बी एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट हो जाएगा जी। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारे मेमोरी साइज़ है, आप इसे देख लेना, लिख लेना, याद कर लेना, कुछ भी करना, चाहे घूंटी पीना, चाहे इंजेक्शन लगवाना, कुछ भी करना, इससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं। और आगे मैं बताता हूँ इससे रिलेटेड हमारे किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अब देखिए एक और जो हमारा क्वेश्चन आता है यूजीसी नेट एग्जाम में क्वेश्चन आता है हमारा, वो ये पूछते हैं भी मेगाबाइट में जो बाइनरी सिस्टम है उसकी पावर कितनी है, वो इस तरह से क्वेश्चन देते हैं एग्जाम के अंदर। तो ये देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं किलोबाइट। किलोबाइट के अंदर टू की पावर टेन होती है, मेगाबाइट में टू की पावर ट्वेंटी होती है, फिर गीगाबाइट में टू की पावर थर्टी होती है, टेराबाइट में टू की पावर फोर्टी होती है, फिर पेटाबाइट में टू की पावर फिफ्टी होती है। तो दस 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 बीस तीस चालीस पचास साठ इस तरीके से हमारी जो पावर है आगे बढ़ती हुई जा रही है जी। इस तरह से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। तो एक तो दोस्तों आपको सीक्वेंस याद होनी चाहिए, सीक्वेंस कैसे बाइट्स होगी, फिर के बी हो गया, फिर एम बी हो गया, फिर जी बी हो गया, फिर टी बी हो गया। तो इस तरह से आपको याद होनी चाहिए, ये सीक्वेंस आपको याद होनी चाहिए जी। ये रही हमारी सीक्वेंस, ये देखिए हमारी नंबर एक पे, ये देखिए एक मिनट यार, ओहो एक मिनट को नीचे गिर गया मेरा पेन जी। इसके अंदर ये देखिए पहले क्या होता है, के बी होता है, एम बी होता है, जी बी होता है, टी बी होता है, पी बी होता है। आप इन चारों पांचों को याद रख लेना, इन्हीं से हमारे क्वेश्चन आगे पीछे घूमते रहते हैं जी। अच्छा एक और क्वेश्चन हमारा एग्जाम के अंदर आता है, आपने देखा होगा कई बार, उसमें ये इसकी डिजिट्स भी पूछ पूछ लेते हैं, नंबर ऑफ बाइट्स कितनी होती है। ये देखिए एक हज़ार चौबीस होती है किलोबाइट में, और एम बी के अंदर क्या होता है एक दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर। फिर अगर जी बी की बात करें तो दस तिरपन चौहत्तर अठारह। ये बहुत बड़ी बड़ी लंबी लंबी सीरीज है यार, आपको ये पूरा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको याद रखने की ज़रूरत है शुरू की चार डिजिट्स आप याद रख लेना, यहीं से आपका क्वेश्चन बन जाएगा। अच्छा एक चीज़ आप इसमें नोट कीजिए, देखिए ये क्या है, चौबीस चौबीस दूनी अड़तालीस, ये आ, बढ़ते हुए क्रम में आ जा रहा है, आगे चीज़ें जो डिजिट्स है वो बढ़ रही है यहाँ पे। ये देखिए ये चौबीस है, ये अड़तालीस है, ये तिहत्तर है, ये नाइन्टी नाइन है, ये एक सौ पच्चीस है, ये एक सौ बावन है और ये फिर एक सौ अस्सी है जी। तो ये थोड़ा सा मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ याद करने की चीज़ों का, अगर एग्जाम में आ जाए तो क्या लॉजिक लगाएंगे आप, ठीक है जी। चलिए अब हम इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम एक और जो क्वेश्चन आता है हमारा एग्जाम में वो क्वेश्चन और मैं दिखा देता हूँ। वो आता है हमारा <clears throat> Indian number system में वो पूछ लेते हैं या फिर इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में पूछ लेते हैं, भाई एक के बी किसके बराबर होता है, एक हज़ार के बराबर होता है, और ये थाउजेंड थाउजेंड इसको हम बोलते हैं, आपको पता ही है। फिर अगर हम बात करें वन एम बी की बात करें तो ये दस लाख के बराबर होता है और ये वन मिलियन इसको इंग्लिश में लिखते हैं जी। ये आपको याद रखना है दोस्तों, दस लाख बराबर क्या होता है, वन मिलियन होता है। अब आप ये कहेंगे कि सर ये आप क्या चीज़ें करवा रहे हो यार, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए हमारे एग्जाम में, मैं भी आपको दिखाने वाला हूँ, देखना आप किस तरह से क्वेश्चन आए हैं। और एक अरब एक अरब एक अरब के अंदर क्या होता है दोस्तों, हमारा वन बिलियन होता है। फिर वन टी बी की बात करते हैं तो उसमें वन ट्रिलियन होता है। अब देखिए आप इसे कैसे याद रखेंगे, मान मान लीजिए एग्जाम में आ गया कि one trillion is sorry one T B is equal to, ये दे देंगे एग्जाम के अंदर वन बिलियन, टेन बिलियन, ठीक है, और वन ट्रिलियन ये देंगे, तो आप इसे कैसे याद रखेंगे। इसको याद करने का एक तरीका बताता हूँ मैं, बहुत ही आसान सा है। ये देखिए जो हमारा केबी है, केबी को तो आप याद रख ही रख सकते हैं, एक हज़ार केबी होता है हमारा, है ना जी, इसको आप याद रख लिया। अब हम बात करते हैं दोस्तों वन एम बी की बात करते हैं। एम बी के अंदर क्या है, वन मिलियन आ रहा है ना। एम बी में देखिए, एम बी में एम आ गया, यहाँ से एम आ गया, ठीक है, और मिलियन में हमारा यहाँ से एम आ गया, तो एम से एम हो गया वन मिलियन, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों टी बी की बात करते हैं। टी बी के अंदर क्या है हमारा, टी है यहाँ से, और यहाँ पे ट्रिलियन में क्या है, टी है यहाँ से, तो टी से टी बन गया, एम से एम बन गया, एम बी से मिलियन, टी से टी बी से ट्रिलियन, ये चीज़ें हमें याद होगी। और बाद में रह गया, बीच में क्या रह गया हमारे पास, वन जी बी रह गया। जी बी को आप वन बिलियन से इसे याद रख सकते हैं। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है दोस्तों याद करने की। और अब इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए हैं हमारे, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो तैयार हो जाइए जी। चलिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, one terabyte is equal to one terabyte, one T B is equal to किसके बराबर होगा, ये हमें बताना है जी। अभी हम वन ट्रिलियन की बात करके आए हैं, तो उसमें क्या था हमारा, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। वन ट्रिलियन, ये देखिए वन ट्रिलियन ये था हमारा। अरे यार कहाँ गया ये, मैं तो उल्टा पकड़ लेता हूँ यार बार बार इसको। अब देखिए वन ट्रिलियन टेन खरब, दस खरब के बराबर था, इसमें कितनी जीरो है, तीन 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 तीन, ये देखिए एक दो तीन चार बार, चार बार तीन तीन मल्टीप्लाई हुआ है यहाँ पे। और अब देखिए इसको हम कैसे करेंगे, देखिए तो यहाँ पे इन्होंने केबी पहले ही दिया हुआ है, है ना, और एक केबी के अंदर क्या होता है, एक हज़ार बाइट्स होते हैं ना, एक हज़ार बाइट्स होते हैं। तो हमें कितना चाहिए था, वन के आगे चार बार तीन जीरो, इस तरीके से, है ना। ये देखिए इस तरीके से ये है हमारा वन ट्रिलियन के equal to one T B के इक्वल टू। तो इसमें क्या होगा, ये देखिए एक दो तीन तो ये हो गया हमारा, है ना, और ये वन जो केबी है ना, केबी इक्वल टू किसके होगा, वन एक हज़ार बाइट्स के इक्वल टू होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हज़ार ये हो गया, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन थ्री होगा जी। जी दोस्तों, तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इसका आंसर कर सकते हैं। और मैं दिखा देता हूँ जी, देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री है भाई जी। वेरी गुड दोस्तों, वेरी गुड भाई, शाबाश। तो इस तरह से दोस्तों आप आपको लॉजिक लगाना होगा एग्जाम के अंदर। आप अगर कंफ्यूज हो जाएं एग्जाम में तो किस तरह से आपको क्वेश्चन करना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आ, हमारा, इसमें हमें correct the ascending order of the memory.
बढ़ते क्रम में हमें इसको बताना है जी। बढ़ते क्रम में क्या होगा, सबसे पहले हमारा के वी होगा, फिर हमारा क्या होगा, एम बी होगा, यानी कि सी ए होगा हमारा, सी ए, ये देखिए सी ए इसके अंदर है, और फिर बी, बी जी बी और फिर टी बी। ये इसका right answer option number four इसका बिल्कुल राइट आंसर है जी। और नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों कौन सा क्वेश्चन कब आया, एक अक्टूबर दो हज़ार बीस इवनिंग शिफ्ट में क्वेश्चन आया हुआ है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों one terabyte is equal to, अब देखिए एक टेराबाइट किसके इक्वल टू होता है, one T B, one T B, T B से पहले क्या आता है हमारा, जी बी आता है ना, तो एक हज़ार चौबीस जी बी जी, ये राइट आंसर होगा इसका, option number option number two इसका राइट आंसर हो जाएगा जी। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं। और आगे फिर से एक क्वेश्चन आ गया हमारा, रिपीट हो गया, और ये देखिए ये आ गया हमारा क्वेश्चन, ये देखिए which one of the following represent one billion character, one billion character is equal to किसके होगा। मैं आपको बता रहा था ना इंडियन नंबर सिस्टम और इंटरनेशनल नंबर सिस्टम जी, आप सोच रहे थे सर पता नहीं क्या करवा रहे हैं, तो इस तरह से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो इसका आंसर बताइए दोस्तों, वन ट्रिलियन किसके इक्वल टू होगा। और मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, वो ट्रिक क्या थी, वो ट्रिक थी हमारी जो वन एम बी किसके इक्वल टू होगा, वन मिलियन के इक्वल टू होगा, ठीक है, वन मिलियन होगा। और वन टी बी किसके होगा, वन ट्रिलियन, वन ट्रिलियन के इक्वल टू होगा, ठीक है। एम बी में एम आ गया, टी बी में टी आ गया, और लास्ट में क्या बच गया हमारा, जी बी बच गया ना, जी बी, जी बी किसके इक्वल टू होगा, वन बिलियन करेक्टर के जी बिल्कुल सही है दोस्तों, बिल्कुल सही। तो राइट आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ जी, वाह क्या बात है भाई, क्या बात है, वन जी बी इसका, वन गीगाबाइट इसका राइट आंसर हो जाएगा जी। तो दोस्तों दोस्तों आ रहा है ना आप लोगों को मज़ा, है ना? अगर मज़ा आ रहा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। आगे देखिए वन जी बी आ गया, वन जी बी आपको बता दिए, बताइए किसके इक्वल टू होगा, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट के इक्वल टू हमारा ये हो जाएगा, एक हज़ार चौबीस टेराबाइट के इक्वल टू हमारा हो जाएगा। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, ये है हमारा, ये देखिए दोबारा फिर से आ गया हमारा, ये देखिए one billion character is equal to, अभी हम करके आए अभी करके आए हैं क्वेश्चन, तो one billion character equal to किसका होगा, वन गीगाबाइट के इक्वल टू हो जाएगा, वन जी बी के इक्वल टू हो जाएगा। और ये क्वेश्चन आया दोस्तों हमारा जून दो हज़ार पंद्रह को क्वेश्चन आया है, और यही क्वेश्चन हमारा पहले आया था, ये देखिए तेरह नवंबर दो हज़ार बीस को एक क्वेश्चन आया हुआ है, ये देखिए नीचे आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से हमारे एग्जाम में यूजीसी नेट में क्वेश्चन बार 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 रिपीट हो रहे हैं। और अगर आपको सभी यूनिट के इस तरह से रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में जानना है कि ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो आई सी टी में रिपीट होते हैं, रिसर्च में रिपीट होते हैं, टीचिंग में रिपीट होते हैं, अगर आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में पता हो जाए ना, तो दोस्तों आपका पहली बार में ही नेट और जे आर एफ क्वालिफाई हो सकता है। अगर आपको इस सभी क्वेश्चन के बारे में जानना है तो आप हमारा पेड कोर्स ज़रूर ज्वाइन करना। उसके अंदर हम आपको दो हज़ार बारह से लेके अभी तक जितने भी क्वेश्चन पेपर हुए हैं उन सभी क्वेश्चन पेपर के आपको टॉपिक वाइज और यूनिट वाइज क्वेश्चन अलग अलग किए हुए मिलेंगे। प्लस में हम आपको बताएंगे कि ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो अभी ज्वाइन कीजिए, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है।
जी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये फिर देखिए, ये ये देखिए फिर से आ गया हमारा वन बिलियन करेक्टर। ये देखिए वन बिलियन करेक्टर, और ये कब आया हमारा नवंबर दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चन आया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, बार बार हमारे क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं जी। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों, ये हमें इनकी सीक्वेंस लगानी है, सीक्वेंस आप लगा के दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। मैं आपके कमेंट का, आपके आंसर का इंतज़ार कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर दीजिए कमेंट में जी, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों जी। आ, अगला क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों, ये भी ये देखिए दो हज़ार इक्कीस में जो क्वेश्चन आए हैं। अच्छा ये क्वेश्चन हमारा काफ़ी मज़ेदार क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, इसका आंसर दीजिए क्या होगा जी। ये हमें बताना है rank from largest to smallest, सबसे बड़ा कौन सा है और उससे छोटा कौन सा है वो हमें बताना है जी। इसके अंदर सबसे बड़ा क्या है वो हमें बताना है जी। एक हज़ार पचास सॉरी पंद्रह सौ एम बी, पंद्रह सौ एम बी किसके, एक हज़ार एम बी किसके इक्वल टू होता है, पहले आप इसको निकालिए। एक हज़ार एम बी किसके इक्वल टू होता है, वन टी बी के इक्वल टू होता है या जी बी के, जी बी के होता है, वन जी बी इक्वल to होता है। ये देखिए वन हो वन जी बी हो जाएगा, और ये पाँच सौ ऊपर है तो one point one point five G B हो जाएगा ये तो, है ना। यहाँ पे लिख लेते हैं इसको one point five G B हो गया, ठीक है। ये फिर क्या है, फाइव के बी हो गया, और उसके बाद में वन जी बी हो गया, ये वन जी बी हो गया, और उसके बाद में वन टी बी हो गया। तो अब बताइए सबसे बड़ा कौन सा है और फिर छोटा कौन सा, फिर छोटा कौन सा है। तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, डी है हमारा, है ना, सबसे बड़ा हमारा डी है, तो डी में ये है, डी हो गया। उसके बाद में वन टी बी के बाद में one point five G B है तो ए हो जाएगा हमारा। उसके बाद में हम बात करते हैं सी की बात करते हैं, ये देखिए वन जी बी है, और लास्ट में क्या आएगा हमारा, आ, ये आएगा फाइव के बी आएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ दोस्तों, ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा जी दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, ए, ए होना चाहिए ना जी। वाह क्या बात है, वेरी गुड दोस्तों, वेरी गुड भाई। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं, बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है आप लोगों को। तो दोस्तों इस क्लास में हमने टाइप ऑफ मेमोरी से जितने भी क्वेश्चन हमारे आज तक बने हैं वो सभी क्वेश्चन हमने किए हैं, और मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, ये पैराग्राफ और ये जो ग्राफ है आपको समझ में आ गया होगा, और अब आपका जो फंडा है ना वो फंडा क्लियर हो गया होगा। अगर आपका फंडा क्लियर हुआ ना दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में लिखिए यार, जल्दी लिखिए कमेंट बॉक्स में कि सर फंडा क्लियर हुआ, और आप कहाँ से हैं, आप अपने स्टेट का नाम लिखना दोस्तों, आप यू पी से, राजस्थान से, हरियाणा से है, उत्तरांचल से, कहाँ से है आप हमें बताइए। और आगे आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो टॉपिक भी आप लिखना, और आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताना, और हमारी वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना।
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमारी ऐप निमिज नेट डाउनलोड करना। उसमें अभी हमारा ऑफर चल रहा है दोस्तों, छब्बीस जनवरी ऑफर चल रहा है जो आज इकतीस जनवरी को रात दस बजे ख़त्म हो जाएगा। आप केवल पाँच सौ रुपये में उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। रात दस बजे ऑफर ख़त्म हो जाएगा। इसके अंदर आपको आ, क्या मिलने वाला है, all ten unit study notes मिलेंगे, एड फ्री वीडियोज़ मिलेंगी। दो हज़ार बारह से लेके अभी तक जितने भी क्वेश्चन पेपर हुए हैं उन सभी के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे विद आंसर टिक और आंसर की रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताया जाएगा। लाइव मॉक टेस्ट होगा, बहुत कुछ इसके अंदर आपका होने वाला है जी। तो जल्दी से दोस्तों नीचे कमेंट वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ, वहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं या फिर आप हमें WhatsApp number eight seven zero eight three two one zero one zero पर मैसेज कर सकते हैं जी। तो आज के लिए अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you very much, bye bye दोस्तों, बाय बाय।